Unacademy. Let's crack it.
नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का Studykar चैनल पर। साथियों, आज है 29 दिसंबर। 29 दिसंबर से संबंधित सभी करंट अफेयर को हम पढ़ने वाले हैं। शुरुआत करने से पहले बहुत ही महत्वपूर्ण और ऊर्जावान पंक्तियां, जिसमें उबाल हो ऐसा खून चाहिए, जीत के खातिर ऐसा जुनून चाहिए, ये आसमान भी आएगा जमीन पर, बस इरादों में ऐसी गूंज होनी चाहिए, इरादों में ऐसी गूंज होनी चाहिए। साथियों, अपनी पूरी मेहनत से, पूरी शिद्दत से आप मेहनत कीजिए, आप निश्चित ही सफल होंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। आज का सबसे पहला करंट अफेयर ये रहा। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हाल ही में जम्मू कश्मीर में किस स्वास्थ्य बीमा योजना का शुभारंभ करेंगे? तो साथियों, जम्मू कश्मीर में प्रधानमंत्री मोदी जी जो आप देख पा रहे हैं, ये आंसर है सेहत स्वास्थ्य बीमा योजना, इसकी ये शुभारंभ करेंगे। अब इसकी सारी इंपॉर्टेंट जानकारियां आपको जान लेनी चाहिए। 26 दिसंबर 2020 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने जम्मू कश्मीर राज्य में सेहत स्वास्थ्य बीमा योजना का शुभारंभ किया है। इस बीमा योजना में कितने रुपए मिल, कितने रुपए तक का बीमा मिलना है? 5 लाख रुपए तक का बीमा किया जाएगा। साथियों, यहाँ पर जम्मू कश्मीर की बात आई है तो जम्मू कश्मीर के बारे में सारी जानकारी आपको दे देता हूँ। भारतीय संसद ने 5 अगस्त 2019 को जम्मू कश्मीर को दो भागों में विभाजित कर दिया है। पहला है जम्मू कश्मीर और दूसरा है लद्दाख। यहाँ पर आप देख पा रहे हैं ये लद्दाख है और ये जम्मू कश्मीर है। अब ये दोनों केंद्र शासित प्रदेश बन गए हैं। तो यहाँ की राजधानी श्रीनगर और जम्मू है। यहाँ के गवर्नर का नाम है, बहुत महत्वपूर्ण है सभी कंपटीशन के लिए। मेरे शेर और शेरनियों, लाइक जरूर करिए, शेयर जरूर करिए। विधानसभा सीटें 114 हैं, राज्यसभा सीटें 4 हैं, लोकसभा सीटें 5 और जिलों की संख्या अभी वर्तमान में 2 है। ये सारी जानकारी आपने एक ही क्वेश्चन पे जान ली। अब आइए अगले सवाल पे चलते हैं। हाल ही में किस राज्य के स्कूल पाठ्यक्रम में सिख गुरुओं का इतिहास शामिल किया गया है? तो साथियों, ये है उत्तर प्रदेश राज्य। यहाँ पर आप देख पा रहे हैं उत्तर प्रदेश राज्य के पाठ्यक्रम में सिख गुरुओं का इतिहास शामिल किया गया है। अब जान लेते हैं उत्तर प्रदेश के बारे में।
उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ है। यहाँ के राज्यपाल जी का नाम है आनंदीबेन पटेल। मुख्यमंत्री जी का नाम है योगी आदित्यनाथ। यहाँ पर आप देख पा रहे हैं, जब आप मैप में देखते हैं यूपी को तो ये आप यूपी देख पा रहे हैं, भारत का सर्वाधिक जनसंख्या के रूप में जो राज्य है वो यूपी है। और यहाँ लोकसभा सीटें कितनी हैं? 80 है। राज्यसभा सीटें 31 हैं और क्षेत्रफल की दृष्टि से चौथा सबसे बड़ा राज्य है। राजकीय पशु बारहसिंगा है और राजकीय फूल है पलास। तो ये सारी जानकारी आपको यहीं से मिल गई। चलिए हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। केंद्र सरकार ने ड्राइविंग लाइसेंस, वाहन पंजीकरण और फिटनेस प्रमाण पत्र जैसे महत्वपूर्ण दस्तावेजों की वैधता को कब तक के लिए बढ़ा दिया है? तो साथियों 31 मार्च 2021 तक के लिए बढ़ा दिया है। अब क्यों बढ़ा दिया है मैं आपको बता दूं, अभी कोरोना, यानी आपने देखा था कोरोना कोविड नाइन्टीन चल रहा है और जिसकी वजह से लॉकडाउन भी हुआ, तो काफ़ी लोगों को इस चीज़ का समय नहीं मिल पाया था कि वो पंजीकरण समय से करवा पाएँ, इसलिए इसका टाइम बढ़ा दिया गया है। केंद्र सरकार ने ड्राइविंग लाइसेंस, वाहन पंजीकरण और फिटनेस प्रमाण पत्र जैसे महत्वपूर्ण दस्तावेजों की वैधता को 31 मार्च 2021 तक कर दिया है। यहां पर आप देख पा रहे हैं केंद्रीय सड़क परिवहन मंत्री कौन है? नितिन गडकरी। यहां पर आप देख पा रहे हैं नितिन गडकरी जी हैं। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, निश्चित ही क्वेश्चन पूछा जाना है। अब हम अपने अगले सवाल की ओर बढ़ते हैं। Centre for Economics and Business Research द्वारा 26 दिसंबर 2020 को प्रकाशित वार्षिक रिपोर्ट के अनुसार 2025 तक भारत विश्व के कितने नंबर की अर्थव्यवस्था बन सकता है? तो साथियों भारत पांचवी बड़ी अर्थव्यवस्था बन सकता है। यहां पर आप देख पा रहे हैं, तो ये पांचवी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था भारत बन सकता है। तो Centre for Economics and Business Research, जिसे हम बोलते हैं CEBR, यहाँ पे आप देखें इसे हम CEBR भी बोलते हैं। 26 दिसंबर 2020 को एक रिपोर्ट प्रकाशित हुई, भारत को पांचवी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था बनाया जा सकता है, ऐसा अनुमान है। भारत 2020 में वापस छठे स्थान पे पहुंच गया है। पहले भारत पांचवें स्थान पे था और फिर से छठे स्थान पे पहुंच गया है। भारत में पहली बार बिना ड्राइवर की मेट्रो ट्रेन का उद्घाटन कहाँ किया गया है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है साथियों। तो भारत में सबसे पहली बार बिना ड्राइवर के मेट्रो ट्रेन दिल्ली में दिल्ली में शुरुआत की गई है। तो 28 दिसंबर 2020 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने दिल्ली में पहली ड्राइवरलेस पहली ड्राइवरलेस मेट्रो ट्रेन का उद्घाटन किया है।
यह मेट्रो ट्रेन जनकपुरी पश्चिम से बॉटनिकल गार्डन की ओर चलेगी। इसका कुल सफर सैंतीस किलोमीटर का होगा। वर्तमान जो केंद्रीय रेल मंत्री हैं वो इनका नाम है श्री पीयूष गोयल जी। ठीक है, ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को समझ लीजिए। गृह मंत्री हैं अमित शाह और रक्षा मंत्री हैं राजनाथ सिंह। पीयूष गोयल हैं रेल मंत्री, केंद्रीय रेल मंत्री। नितिन गडकरी जी मैंने आपको अभी बताया ट्रांसपोर्ट मंत्री हैं। इस मेट्रो ट्रेन में हाई रेजोल्यूशन कैमरे हैं, रिमोट हैंडलिंग है, emergency alarm, real time monitoring, train equipment और हाईटेक सुविधाओं का एक संपूर्ण लैस यहाँ पे सुविधाएं आपको देखने को मिलेंगी। अब हम अपने अगले सवाल की ओर बढ़ते हैं। किस राज्य ने एक मोबाइल ऐप और B portal PR insight launch किया है? तो पंजाब राज्य ने लॉन्च किया है। किस राज्य ने किया है? पंजाब राज्य ने लॉन्च किया है। अब बात है पंजाब के बारे में, तो पंजाब सरकार के बारे में आपको पूरी जानकारी दे देता हूं। यहां पर मैप में देखिए पंजाब है, पंजाब की इस तरफ राजस्थान है और पंजाब की इस तरफ हरियाणा है, ठीक है, और ये हिमाचल प्रदेश है, पंजाब के इधर जम्मू कश्मीर है। पंजाब की राजधानी चंडीगढ़ है, राज्यपाल हैं श्री बीपी सिंह, मुख्यमंत्री जी का नाम है अमरिंदर सिंह। विधानसभा सीटें 117 हैं, लोकसभा सीटें 13 हैं और राजकीय पशु का नाम है ब्लैक बक, राजकीय पक्षी का नाम है बाज। तो रा-, पंजाब राज्य सरकार ने सरकारी नीतियों पर अपने नागरिकों की प्रतिक्रिया के आधार पर नागरिक केंद्रित सेवाओं की डिलीवरी में सुधार करने के लिए पीआर इनसाइट नामक मोबाइल एप्लीकेशन लॉन्च किया है। चलिए ये सारी जानकारियां आप अपने कॉपी पर नोट कर लें, सारे सवाल पूछे जाएंगे। हमारा अगला सवाल है, हाल ही में समाचारों में रही करीमा बलूच कौन थी? तो ये व्यक्ति से सवाल है, प्रमुख व्यक्तित्व से सवाल है, तो इनका नाम है बलोच मानवाधिकारी कार्यकर्ता। तो ये कौन है, बलोच कौन है? मानवाधिकारी कार्यकर्ता है। यहाँ पर आप देख रहे हैं इमेज में इनका नाम है करीमा बलोच। ये आप देख पा रहे हैं, ये करीमा बलोच जी हैं। बलूचिस्तान में पाकिस्तान की सेना के अत्याचार के खिलाफ इन्होंने एक हल्ला बोला है। प्रधानमंत्री मोदी से बलूचों की आवाज़ बनने की अपील करके चर्चा में आई थी। उन्हें अपना भाई बताया था। 2016 में उन्हें दुनिया की 100 प्रतिभाशाली महिलाओं में भी शामिल किया गया है। मैं बता दूं, वर्तमान में पाकिस्तान का हिस्सा है बलूचिस्तान, और बलूचिस्तान में हमेशा आंदोलन चलते रहते हैं क्योंकि पाकिस्तान का बहुत ज़्यादा अत्याचार है बलूचों पर। अब अगले सवाल की ओर बढ़ते हैं। हाल ही में शमसुर रहमान फारूकी का निधन हो गया, वह किस क्षेत्र से संबंधित है? तो मेरे शेर और शेरनियों, अपने सभी दोस्तों को बुला लीजिए, सभी का बहुत बहुत स्वागत है, सभी का बहुत बहुत स्वागत, वंदन और अभिनंदन है Studykar की तरफ से, राजा की तरफ से।
तो साथियों, उर्दू भाषा के कवि, ये उर्दू भाषा के कवि थे, इनका हाल ही में निधन हो गया है। अब आइए जान लेते हैं सभी मोस्ट इंपॉर्टेंट जानकारियों को। तो शमसुर रहमान फारूकी एक भारतीय कवि और उर्दू समीक्षक हैं। उनका एक उपन्यास है कई चांद और थे और थे सारे आसमां, ये बहुत फेमस उपन्यास है। 1996 में सरस्वती सम्मान से इन्हें नवाजा गया था। सरस्वती सम्मान साहित्य क्षेत्र में दिया जाता है और भारत सरकार ने 2009 में पद्मश्री पुरस्कार से भी सम्मानित किया है। ठीक है, चलिए हम अपने अगले सवाल की ओर बढ़ जाते हैं। मिस ट्रांस क्वीन इंडिया 2020 से किसे सम्मानित किया गया है? तो इनका नाम है साइन सोनी। याद रखिएगा, साइन सोनी जी को मिस ट्रांस क्वीन इंडिया 2020 से सम्मानित किया गया है। अब हम जान लेते हैं सारी महत्वपूर्ण जानकारियों को। दिल्ली की शान सोनी ने मिस ट्रांस क्वीन इंडिया 2020 का खिताब जीत लिया है। साइन सोनी पेशे से एक फैशन डिजाइनर हैं। वह अब अगले साल मिस इंटरनेशनल क्वीन प्रतियोगिता में भारत का प्रतिनिधित्व करेंगी। यह ट्रांसजेंडर महिलाओं की दुनिया की सबसे बड़ी प्रतियोगिता है। तो ये प्रतियोगिता केवल ट्रांसजेंडर महिलाओं के लिए है। जनवरी में होने वाला अंडर 20 आइस हॉकी राष्ट्रीय चैंपियनशिप की मेजबानी कौन करेगा? तो जनवरी में अंडर 20 आइस हॉकी होने वाला है, तो यह करेगा हिमाचल प्रदेश। हिमाचल प्रदेश इसे करेगा। अब यहाँ पर हिमाचल प्रदेश को आप देख लीजिए, ये हिमाचल प्रदेश है। हिमाचल प्रदेश के इस तरफ, इस तरफ आप देख पा रहे हैं उत्तराखंड है, ऊपर है जम्मू कश्मीर और इधर है पंजाब, इधर है हरियाणा। तो ये सारी जानकारी आपको होनी चाहिए, मैप में आप देख पा रहे हैं। हिमाचल प्रदेश की राजधानी शिमला है और धर्मशाला भी है, लेकिन मेन राजधानी आप कहेंगे वो शिमला है। गवर्नर का नाम है बंडारू दत्तात्रेय। और वहीं पे बात करें मुख्यमंत्री की, तो मुख्यमंत्री का नाम है जयराम ठाकुर। विधानसभा सीटें यहाँ पे अड़सठ हैं, राज्यसभा सीटें तीन हैं, लोकसभा सीटें यहाँ पे चार हैं। Ice hockey association of India जनवरी में हिमाचल प्रदेश की स्पीति घाटी के नवनिर्मित एयर रिंक में राष्ट्रीय अंडर 20 आइस हॉकी टूर्नामेंट का आयोजन कराएगा। ये 27 जनवरी से शुरू होगा। अब यहाँ पे एक शब्द आया है सा-, साथियों, रिंक। तो जहाँ पर जो ग्राउंड होता है, जहाँ पर आइस हॉकी खेला जाता है, उसे हम रिंक बोलते हैं। तो ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जान लीजिए।
साथियों, यहाँ से हमारे करंट अफेयर हो जाते हैं ख़त्म, लेकिन एक अनाउंसमेंट अभी भी जारी है, वो बहुत इंपॉर्टेंट अनाउंसमेंट है आपके करियर के लिए। डाउनलोड कीजिए Unacademy और MPPSC Vyapam को सिलेक्ट कीजिए। Daily live classes, practice and revision set, learn any time anywhere with Unacademy. आपको Unacademy क्या क्या देता है साथियों? 500 प्लस फ्री लाइव क्लासेस हर हफ्ते देता है, उसके साथ डाउट क्लियरिंग सेशन, हर हफ्ते फ्री मॉक टेस्ट होते हैं, फ्री लाइव क्विजेस होते हैं 20,000 क्वेश्चंस के, और daily T twenty free live quiz होता है 20 क्वेश्चन 20 मिनट में। आपको करना क्या है, प्ले स्टोर से Unacademy डाउनलोड करना है, यहाँ पे सिलेक्ट करना है स्टेट पीएससी और इसके बाद आपको MPPSC Vyapam सिलेक्ट करना है। यहाँ पे कोड डालना है राजा नंबर वन। यहाँ पे कोड जो डलेगा वो होगा राजा नंबर वन। इस कोड को आपको एंटर करना है और आप Unacademy का फ्री कोर्स और साथ ही साथ प्लस सब्सक्रिप्शन भी ले सकते हैं। यहाँ पे प्लस बैच जो राउंड प्रिपरेशन है, crack prelims 2020 with choice of your batch. तो साथियों यहाँ पर आप 60 प्लस लाइव क्रैश कोर्स देखेंगे, लाइव एमसीक्यू रिवीजन बैच होगा, daily three hour practice test, dedicated live doubt clearing session होता है और recorded batch with live doubt clearing session. तो फाउंडेशन बैच शुरू होने वाला है 29 दिसंबर से, आज से ही शुरू होने वाला है। जरूर ज्वाइन करें MPPSC बैच को, क्योंकि आपको भी पता है MPPSC की वैकेंसी आ चुकी है। लग जाइए, जुट जाइए और खूब मेहनत कीजिए और सफल होइए। तो साथियों यहाँ पर आप देख पा रहे हैं टॉप फैकल्टी है, टॉप एजुकेटर है जो आपके लिए दिन रात मेहनत करेगी। यहाँ पे आपको लाइव क्लासेस के साथ पीडीएफ नोट्स और वीकली और मेगा क्विज भी देखने को मिलेगा। साथियों मुख्य परीक्षा के लिए भी अभी बैच शुरू हुआ है, क्योंकि MPPSC 2019 का रिजल्ट भी आ चुका है। मैं फिर से बता देता हूं, आपको Unacademy डाउनलोड करना है और Unacademy डाउनलोड करने के बाद आपको सिलेक्ट करना है MPPSC एंड व्यापम। उसके बाद प्लस कोर्स पे सिलेक्ट करें और सब्सक्रिप्शन लें। सब्सक्रिप्शन कैसे लेंगे, आप राजा नंबर वन कोड का यूज़ करें। यहाँ पे राजा नंबर वन कोड का इस्तेमाल करना है, ये आप देखिए, और इससे आपको टेन परसेंट ऑफ मिल जाएगा। यदि कोई फीस दो हज़ार रुपये की है तो टेन परसेंट ऑफ होगा तो एटीन हंड्रेड की हो जाएगी। तो ट्वेंटी फोर मंथ का भी कोर्स ले सकते हैं, ट्वेल्व मंथ्स का भी कोर्स ले सकते हैं आप। मेरा कोड यूज़ करें राजा नंबर वन। डाउनलोड कीजिए Unacademy को। Now crack MPPSC in Vyapam, let's crack it. तो साथियों ये वीडियो आप सभी को कैसा लगा अपना कमेंट में ज़रूर आंसर दें, हमारा सपोर्ट करें। Thanks for watching this video.